भाई स्वागत आप सभी का वाई-फाई स्टडी चैनल पर विच इस पाट अपनेक एडमी अपस्वाम विजिबल टू एवरिवन नमस्कार दोस्तो अमाय ओडिबल टू एवरिवन एक बरी कमेंट बॉक्स पर लिखिए क्या आपको मेरी आवाज आ रही है ठेक है फिर स्टा है ठेक है तो बड़िया तरीके से शेर करो एक बरी सेशन को सारे के सारे ठेक है एक बरी सेशन को शेर करेगा जिससे सारे जुड़ सके ठेक है स्टार्ट करते हैं सेशन को साड़े-दस वज़े का यह सेशन डेली हो रहा है आज इसका पार्ट फोर्थ है दोस्तों ठेक है प साथ को क्λαइस कोशन म ändern की होगी इस क्लास के जस्ट बाद होता है कोशन में और उसका टार्केट किया है कि हम इस क्लास को कंप्लीट कर सके यहाँ पर को 50 से साथ फॉड शूर्ण कर आउए और उसके बाद इस कोशन का आंसर बताएगा ठेगा थोड़ा सा कोशन बड़ा है और कुछ ऐसा कुछ खास नहीं कि बहुत मुश्किल कोशन है ऐसा भी कुछ नहीं है कि जो कैमल होता जो उट होता न वह एक डैजर्ट अनिमल है और वह पानी के बिना बहुत दिनों तक जीवित रह सकता है होती नहीं है व मौटर वटो मुका बोड़ी के इंदर वा उक्सिडेशन से हो जाता है ठेक है वगया बॉठर होता है इस में जिसमें क्या है ठेक है पानी अधिस कर लेटा तो ये सारे के सारे पॉइंट हैं जिसकी वीधिसे कैमल बिना पानी के भी बहुत दिनों तक सर्वाइब कर सकता है ठीक के चलिए ओके प्रकाश ठीक है चलो इसी बात पर कोशन का आंसर बता दो ठीक है दूसरे कोशन पहला कोशन थोड़ा सा आजीब सा खतरनाक सा कोशन आ गया था बता इसकोशन का आंसर शेर करना सेश्ण को जल्दी से बताएगा ठीक है इंपोर् बहुत इभात के चलिक हैं स्भी बताओ पहले कोशन का आंसर बताओ सारे की सारे सारे आंसर मुसले रहेइं टिमえばी किया था औकि बन ल कुछन आता है डेकिन यह मेंडलिव इस्का आंसर नहीं दोस्तों ठीक है इस कोशन का आंसर मताओ करा भाई बैंसोन हेच कप किस खेल से संबंदित है यार खेल से संबंदित ट्रोफी जो है उनके कोशन 100 परसंट आते हैं चाये वह आप आगाखन देख लो सुल्तान कर लो ठीए रोवर कप देख लो यह सब कोशन आपको मिलते हैं इसलिए यह वाला कोशन 100 परसंट कर ले ना को जासा ही आपको फ्राइडे को मैराथन मिलेगा ठीक है टाइमिंग आइब टेल यू ठैके ठेक गल मैं आपको बताता हो टामिंग भी आंसा का एट स्क्रिकट्स से सम्द से एक और बलबर का मतलब क्या होता है ठीक है ब्लबर का क्या मतलब होता है जल्दी से बढ़ेगा ठीक है ठीक है ठीक फैट की लियर जो जिसको ब्लबर कहते हैं ठीक है देखो यार इसको शंगान सब पीएच ओफ लेमन जूस अगर मैं बात करूं तो यार अशडीक होगा तो साथ से कम इसका आंसर है अगर उसकी श्रेडी अगर आती है तो उस वज़े से वह साथ से कम ही उसका पीएच का ठीक है वैल्य होने वाला है ठीक है अगर वह अमलिय के जगा लवन होता तो अलग हो ज था ठीक है एक और कोशन दिखें इस कोशन का अंसर के यह बहुत इंपोड़न और और अपर बहुत कम नहीं है बहुत अच्छा यह अमांट है जो हमारे भारत का है अब पूचा जा रहा है इसके हिसाब से इंडिया कौं सी रैंक पे आता है फोरें रिजर्व एक्सचेंज क मैं इस हिसाब से देखूं तो इंडिया किस रैंक पे आता है ञद रखेगा इस फिस रैंक पे किस रैंक पे अच्छा कोशन है यह आपको मिल सकता है प्रमोर सेकंड बताने वालो पता चाईना अमेरिका का कितना है ठीक है समझ रहे हो direction of heat flow माल लिजी एक ये area A है और ये B है या फिर कुछ भी location अगर इधर से इधर heat flow कर रही है तो उसका जो अधार होगा वो क्या होगा किस अधार पर जो उश्मा है उसका प्रभा की दिशा पता चलेगी ठेक है संदीप try your best ये question इतना बड़ा दिख रहा है कुछ नहीं है मैं question सोल करा हूँगा सारे के सारे ऐसा बड़ा question देखके डरना नहीं है इस question का answer बताओ सबसे असान question जैसे ये question कह रहा है कि भई detail है chief of defense staff में और पहला पूछा गया है कि statement कौन सा सही है तो मैं आपको clear cut बताओं इसमें ज्यादा detail है भी नहीं वस इतना है कि रिटायर जनरल विपिन रावत जी जो है हमारे पहले chief of defense बने और बाखी की statement गलत है ये principle defense advisor नहीं है प्राइम मिनिस्टर के वो हमेशा जो है अजित द्योल ही है हमारे ठीक है national security advisor that is a defense advisor ठीक है all are three जितने भी chief defense है वो इनी के अंडर काम करें बिल्कुल गलत ऐसा भी नहीं हो सकता क्यूंकि अगर ऐसा होगा तो इंडियन आर्मी के अंडर काम करने लग जाएगे इंडियन और फोर्स और यह सब और वह ऐसा होगा नहीं ठीक है तो भाई बस पहली statement सहीए कि जर्नल कोशन है अगर मैं एक क्यूंध कोशन का है तो एक रूप से बहुत करें मोटर क्या है ठीक है आप मोटर का अगर बेसिकली मतलब नहीं समझते तो दिवार पे जो हम क्या बोलते हैं सीमेंड लगाते हैं पलस्तर जिसे हम कराते हैं बेसिक आम भाशा में जिसे हम पलस्तर गहते हैं टैटिस कोल्ड मोटर ठीक है अब वो मोटर किसका मिशनन होता है तो बज़िरी होती है, simple सी बात बोलो तो, ठेक है, चलि एक और question देखे, question 11, है छोटा सा, लेकिन है बड़ा प्यारा question, बताई इस question आन सके हैं, ठेक है, participate करो इस class में, share करो session को जल्दी से, ठेक है, ये class डेली, साड़े, दस बज़े हो रही है, fix timing है, question important, देखो जो परमाणू बल होता है, nuclear forces जो होती है, उन पे question आता है, nuclear forces का सवाल अगर पुछा जाए, कि भई, ये हमेशा बल जो है, charge independent होता है, ठेक है, हमेशा ये जो बल है, ये charge independent होता है, महतपुन सवाल है, ठे biggest solar park, पुछा क्या कोन से राज्य में, comment करेगा, anti-pc जो इंडिया का सबसे biggest solar park launch कर रहा है, ठेक है, answer क्या है, इस question का, गुजरात इसका answer है, ठेक है, ठेक है, answer क्या है, cactus is referred to as what, ठेक है, cactus जो है, दोस्तों, बहुत basic है, कि cactus क्या है, cactus हमारा रेगिस्तान इन सब जगा पे zero fight होता है, that does not require much amount of water, तो zero fight के condition जो होती है, वो cactus की होती है, simple सा कोशन, है ना, जो कोशन असान है, जिसमें मतलब कुछ है नहीं, दुख दुबीदा नहीं है, इसको solve करने में बहुत असान क सस्था सवाल, ठीक है, बताएं इस कोशन कान सके, यह है important question, बताएं, हंजी सारे solve करो, इस कोशन कान सके है, अभी मैं इस class के बाद 11 बजे का question bank जरूर कराऊंगा, don't miss that question bank, बहुत ही महतपुण होता है, question bank आपके रिए, जैसे यह question देखो, कि रजत नंगनी जो है, किसके द सवाल, ठीक है, बतें, अगर मैं बत करू के वी आई सी की, कि खादियन विलेज इंडस्ट्री कमिशन के बात करू, इन्होंने पहला टैरा कोटा grinder बनाया, टैरा कोटा वही, जो हम मिट्टी के बरतन बनाते हैं, जिसके डैट इस टैरा कोटा, अब यह जो टैरा कोटा grinder बना इंपोर्टन कोशन है, जल्दी से बते, अंसर के इसका वारा नसी में, कहां पर वारा नसी में बनाएंगा, एक और कोशन देखिए, देखो कोर्सिस एवलेबल हैं, देखो मैं सीटी के कोर्सिस तो लाइब कर चुका हूँ, 50 आर्स के, आई बी का 30 आर्स का, यह ससी गोल से आप जूड सकते हैं, इसके अलावा में ने आप डिफेंस के कोर्सिस भी लाइब किये हैं, 70 आर्स के कोर्सिस हैं, लाइब कोर्सिस होंगे, तो आप ससी एडिफेंस कैटेगरी, डिफेंस कैटेगरी में, सीडियस कैटेगरी में जाईएगा, मन सिलेक करके आप जूड सकते यह रैफर कोड लगा के लाइवमन ठीक है इससे आप डिरेक्टली ठीक है डिसकाउंट ले लेंगे इस कोशिंगा आंसर बताएगे मैं बाकी डीटेल आपको बताऊंगा क्लास के एंड में और इसके बाद आने अकेडमी क्लास है वहां पे भी आप जूड़ सकते हैं असान है नंबर ओफ टित विचा रिप्लेस इन मैं तो भाई कितने टित हैं बीज दात होते हैं जो दूद के दात कम कि जिसे कहते हैं जिसे रिप्लेस किया आता एक और कोशन देखो इसको शेयर करेगा बती भारत में अगर मैं 20 किस की बात करूँ यही वर्च हो गया इसका इंपोर्टेंट है इसकोशन पंदरा लाग करोड का अगरिकल्चर क्रेडिट टार्गेट कितना था जल्दी सबक मैं एक जरत कोशन धेक्त कूर्टेंट है आप से तोटल बोले तो पांत होती है ना तो फोर्थ स्टेटि यह है और फिव्थ स्ट्रेट यह है ठेक है तो फॉर्थ का कोशन अगर आए तो basic कोशन हो जाएगा बहुत जता प्लाजमा का अन्सर ठेक है चलिए हाज क्षे का स्कीम हाइं ठीक है तो ये राज्य का नाम है ओड़ी सा की स्कीम है एक महत्वर्पुन सवाल जो आपसे पुछा सकता है वासकेट बोल गेम बोड साइट तो असान है चलिः ुए भी कोशन बते इस इसको कोशन आज सक हैं यह उस लेवल पर पर क्या है जिस लेवल पर चाहा है च॑ वह ही मुश्किल हो है कुछ स्पैसिफिक कोशन मुश्किल होते हैं कुछ असान होते हैं तो सारी देखने मिद्धान परिशत कि accent कर्य 45 अगर आप इसका सदस्य बना जाते तो नियुनतम आयू कितनी है कितनी नियुनतम आयू होनी चाहिए ठीक है आपकी नियुनतम आयू ठीक है तीश वर्ष तो होनी चाहिए ठीक है अगर ये विधान सभा का बोलता तो 25 होता पंचायत का बोलता तो 21 आता और गवर्नल का बोलत पता है लुए बते हैं कि देने सेल में किसका बनाता है सभी बताई सब्सक्राइब संजे अंग्र अनिश चितने बच्छे देख रहे हैं कि कि संजे मंदाल एक बरी कमेंट बोक्स पर लिखी है तो सही ठीक है बाकी मैं आपसे अभी कोशन करवा रहा हूं ठीक है जब आपको marathon कराऊंगा फिर आपका interaction भी रहेगा बड़िया तरीके से अभी सिर्फ मैं कोशन करारो marathon होगी हमारी बड़िया तरीके से वह भी कराऊंगा Friday को आंसर के इसका DNA में nucleic acid होता है nucleic acid होता है एक और question कोशन कुछ है इसमें ठीक है दिमाख रखेगा बेकार कोशन और इतना बड़ा साइस का कोशन आपको एक्जाम में देखने को नहीं मिलेगा गैस रिलीस डूरिंग photosynthesis बहुत basic कोशन कि भाई photosynthesis प्रकास अंसलेशन में कौन सी जो process allocation issue कर रहा है ठीक है department of telecom की तरफ से और इसमें जो IMEI है इसका full form पूछा गया अब ऐसे full form पूछे जाते जैसे money money transfer money market transfer वाले जो system है वैसे full form आते ये भी full form पूछा सकता है तो यह कह है international mobile equipment identity ठीक है international जितना भी डालो वैसे इस phone detect करने के लिए ठीक है answer इसका क्या है international mobile equipment identity दूरदर्शन की स्थापना कौन से वर्ष में की गई जल्दी से बते दूरदर्शन की स्थापना कौन से वर्ष में की गई इस question का answer क्या है comment करेगा ठीक है दूरदर्शन की स्तापना की गई 1959 में ये class साड़े-स बज़े daily हो रही है हलका सा buffering होगा अभी class में ठोड़े सा buffering होगा एक second का ठीक है class पूरी देखना अभी साड़े-स बज़े daily class हो रही है तो इस question bank को daily देख सकते हैं अब साढ़े तस फ़री वाइफ़ा स्टडी चैनल पर आगे हैं ते इस कोशिंग आणसर बते हैं यूएस के प्रेजिडेंट डोनल्ड ट्रम्ट जो अपने समय में जब थे आभी तो वैर नहीं है ठीक है उन्होंने इंडिया अमेरिका की तरफ से ठीक है OECD के नॉमिनेटिड एन्वा यह किसे बनाया था किसे बनाया था याद रखिएगा मनीश्यां स्टिशन को बनाया था नॉमिनेटिज बन ठीक है देखतें हें पर कोशन राएक ने इसकोशिंग आंसर कै ऑगे तो को सटेट जोуют पब्लिक डिस्रिबिशन स्कीम के अंदर पीडिएस के अंडर ठीक है पल्सिस और ओयल डिस्ट्रिब्यूट करने वाला जल्दी सब्सक्राइब कौन सा इसस्टेड है ठीक है डियर अंशुल वैसे तो कोई दिक्कत फिर भी आप पुरा देख दाखके ही जाए ठीक है आइकांट अशोर यू अन दिस तिंग ठीक है इंदू गुलिया यह क्लास आपकी ना इधर तो आदे घंटे में खत्म हो जाएगी बस अन अकैड़िमी पर इसको मैं कंटीनियू करूँ आंसर इसका तामिल नाडू है थे तामिल नाडू सरकार यह बताओ फैट जो स्कीन के उपर प्रेजेंट होता है वह किस चीज के यह थे इसका आणसर क्या पच्छे दिमाग को रखना क्यूंकि वह हीट लूस नहीं होने देता एक और कोशिन देखिए यह कोशन गलत है क्योंकि आप्शन गलत है हाँ जी यह अच्छा कोशन देंगा एक सेकिंड की बफरिंग पे मत जाना ठीक है बफरिंग थोड़ी लेकिन बता इस कोशन अंसर पीडिएफ कैसे मिलेगी पीडिएफ मिलेगा तरीका है क्योंकि अभी मैं यहां में पचास कोशन कराने के बाद ना अनकेडमी पे इसी से संब्दी डेड़ सो कोशन और करा हुआ दोस्तो कोशन जब हो जाएंगे उसकी पीडिएफ आपको उसी क्लास के जस्ट एंड में मिल जाती तो अभी आना अकैडमी के क्लास 11 बिज़े स्टार्ट होगी इसके जस्ट बात तो वहां पर भी जुड़ेंगे ठेके जैसे इस कोशन अंसर देगे दो डिफ्रेंट मैटल है और उनको इमर्ज़ किया गया पानी में और अगर उन पर इक्वल अप्थरस लग रहा है तो उनका जो वोल्यम है न वो सेम हो ठेक है मिल अगर अप्थरस लग रहा है ठेक है एक और कोशन देखे आई एक कोशन नहीं करनाउ चाजquest कर रहा है गव गोवा अपना स्टेटूट टीस मही को सेलिब्रेट करता है एक और कोशन देखते हैं इस कोशन आंसर के हैं ठीक है इस कोशन का आंसर के सारेक्स माइंटेन एक्साइट गो चल्दी से बताएं यह जो सीसे इसका इसका刑 किसका सांटिफिक नेम है ठेके जब उतास जो है किसका सांटिफिक नेम है ठीक है यह चीता को हम कहते हैं ठीक एक और कोशन देखिए आई पी के लाज सुबह नोग बजे देखा करो वाई-फाइ स्टूडियो चैनल पर होती है ठीक है मिस मत करें गरो एक और कोशन देखिए इस कोशन आन सके हैं वेचाओ तो फॉलिंग कंप्राइजर स्टेंडर्ड हाइड्रोजन इलक्ट्रोड नेमले कि तुमें से किसमें स्टेंडर्ड हाइड्रोजन इलक्ट्रोड होगा हो ठेक है तो बहुत सारर्ण सावाल है किसमेहोगा अब प्लैंट्यम इलक्टोड कोटेड विद् प्लैंटिय। इसो इसमें होता है ङ्या में wait के डेली बेसिस पे अच्छा खासा कोशन पढ़ सकते हो और इसका अनकेडिमी पोर्षन भी आपका बहुत बेनिफिट करता है तो इसलिए भी एक लास इंपोर्टेंट है ठीक है इसकोशन का आंसर क्या है कमेंट करें सेशन को लाइक और शेर करना है इसकोशन का अंसर बताईगा है हांजी आंसर क्या है कि कुन सा स्पेस जिसने पहला नियर्बाइ सुपर अर्थ प्लैनेट जी जे थ्री फाइफ सेवन डी ठेक है लोंच की अच्छा नासा ने खोजा थे एक और कोशन देखी इस को कोशन आन सका है फाइनल कोशन हैं दस कोशन और कर लेते हैं फिर अन-कैडमी जुड़ेंगे आन-कैडमी जुड़ने का तरीका क्या है कि आपको क्या करना है वीडियो के डिस्क्रिप्षन बोक्स में लिंक दे रखा है वही पर अभी ग्यारा बचे सेशन स्टार्ट करा और वह स्बेंटर कोछें में तो आप यह सब याद रखेंस्ट में ऐए जल्दी से बताए caveat 0 5 इसारे चेड़ा देली योडिया करो साड़े सेरे मताऊ पहला सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट भारत का कहां पे इंस्टॉल किया गया कहां पे दिमाग पर रखेगा ठीक है सुरेंद्र नगर गुजरात में ठीक है एक और कोशन देखें इस कोशन आन सका है कमेंट करें ओस्वाल प्रोसेस यूज होती है क्या मैनुफेक्चर करने किटलिस्ट के रूप में किसे यूज कहा जाता है है कमेंट करेंगा के जल्दी से बताइए अच्छा कोशन है क्यास पॉस्ट यह और को आनसर आँसरं को आप निअ of the following ठीक है जो जड़े होती है उसमें जो हेर साराइज होते हैं तो वो किसकी वाज़े से epidermis की तरफ से ठीक है epidermis की वाज़े से होते हैं important question है पूछा आ सकता है ठीक है चलिए अभी पूरे question cover करने अभी ठीक यह question ठीक है जल्दी से बतेगा ठीक है आंसर के इस question का जल्दी से बतेगा आर्पी इन्हें ठीक है चली ठीक है एडवाइस ठांक सबीको ठीक है आर्वे ने जो ऑपरेशनलाइस किया था चेक transition system दोस्तों यह कौन से शैर में तो यह दिल्ली में apply किया था पहले ठीक है तो यह बहुत ही basic कोशन है दिल्ली में start किया गया था यह पाते pension of the judges of high court ठीक है जज़िस जो हाइग कोड के होते हों उनको जो pension मिलते हैं वो कहां से याद रखे consolidated fund of इंडिया में से मिलती है consolidated fund of इंडिया में से इनकी salary भी आती है इनकी pension भी ठीक है दोनों चीजे at all comes from this also all of the following are excretory product of animal except what चल्दी से बताएगे इस question answer क्या है comment करेगा बाई सेखिड नंबर फे कौन सा जीडीवी मामले की अगर मैं बात कर paradigm से याद रखेगा पानि पीते हो मैं सुबे से बारा घंटे के तो मेरी final class लास के इससे पहले मैं बहुत सुबह के लेता हूं तो उसके लिए चाहिए होता भी ठीक है बफरिंग अगर हो तो करेंगा यह बहुत ही प्यारा कोशन है ठीक है नैशनल टीवी कंट्रोल प्रोग्राम से समधित है इंपोर्टन कोशन आ सकता है ठीक है तो जो भी वच्चे इस क्लास को देख रहा है दोस्तों एक तो मेरी कंप्लीट जोग्रफी की क्लास आप साड़े बारा बज़े देख सकत सेशन के बाद अभी हम 500 कोशन ओर करेंगे एंगों करतें क्यूंकि यहां पर फेलो प्रोट है तो यहां पर शेसन को को ओपन करें ठीक है लिंक को उपन करने के बाद स्पेशल क्लास में जाए यहां पे और वहां पर को आपको मिल जाएगा लाइब लगाई एंट्री के लिए ठीक है अभी सारे के सारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन मोख में लिंक दे रखा वहीं से जुड़ जाओं ठेक सभी के सभी जुड़ी है को आपको पहले डिटेल बता रखे कि मेरे स्सी कॉर्स लाइब है ठीक है उसके अलावा और भी सब्जेक्ट साथ के साथ डिफेंस के कोर्स से कुछ लगों लखें ीप पर दिसकाउट ़एक तो आप इस रेफर कोर्ट को यूज करके जुड़ सकते हैं मुझे अब भस सब्रकえて आप सबसेंद जब जुड़ेगा प्रकाश एकनॉमिक्स की मेरतोन हो जाएगी लेकिन उससे पहले जो इंपोरेंट सब्जेक्ट है लाइक बायलोजी यह बहुत इंपोरेंट सब्जेक्ट है इस पर कोशन आ रहे हैं एंटी पीसी की रिक्वार्मेंट है तो डिफेंस के एक्जाम की